हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। Bihar Sub-Inspector 2019 बिहार दारोगा मुख्य परीक्षा के हम लोग सामान्य हिन्दी पेपर देख रहे हैं और आज मैं आपको समास कराने वाला हूं और इसे ध्यान से देखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है। आठ से दस क्वेश्चन यहाँ डायरेक्ट आपके पेपर हिंदी में जो होता है, हिंदी का पेपर जो कि क्वालिफाइंग पेपर है, वहाँ पर आता है क्वेश्चन। तो जल्दी से हम लोग समास देख लेते हैं। मैं ट्रिकली आपको समझाने की कोशिश करूँगा, आप जरूर समझिएगा, मुझे पूरा भरोसा है। और अगर समझ में आएगा तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। यहाँ पर देखिए, समास कहते किसे हैं, तो समास जो होता है, जो समास के नियम से निर्मित शब्द होते हैं उसे समासिक शब्द कहते हैं और इसे समस्त पद भी कहा जाता है, ठीक। और समास होने के लिए विभक्तियों का चिन्ह क्या हो जाता है, लुप्त हो जाता है। ये भी याद रखिएगा, विभक्ति का चिन्ह क्या हो जाता है, लुप्त हो जाता है। तो ये सब नहीं पूछेगा कि समास किसे कहते हैं, क्या होता है, बस इसे समझने के लिए, जैसे कि राजपुत्र, राजपुत्र राजा का पुत्र, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर विभक्ति चिन्ह जो हुआ, इतना बड़ा राजा का पुत्र लिखने की जगह हम लोग राजपुत्र लिख दे रहे हैं, तो यही क्या हुआ, एक समास हुआ और यहाँ विभक्ति वाला या लुप्त हो जाता है चिन्ह। यहाँ पर देखिए समास विग्रह क्या होता है, तो जैसे समासिक पद होते हैं उनके बीच में जो संबंध होता है उसे विग्रह करने पर या स्पष्ट करने पर, अलग अलग संबंध बताने पर यह समासिक विग्रह कहलाते हैं। विग्रह के पश्चात समासिक शब्दों का लोप हो जाता है, जो समासिक शब्द होते हैं उनका लोप हो जाता है। जैसे कि राजपुत्र, राजा का पुत्र, तो यहाँ पर देखिए विग्रह करने पर क्या हो जाता है, राजधन पुत्र होता है तो राजा का पुत्र आप लिख सकते हैं, यही आपको क्या कहलाता है, समासिक विग्रह कहलाता है। अब यहाँ पर दो बात समझने की कोशिश कीजिए कि पूर्व पद क्या कहलाता है, उत्तर पद क्या कहलाता है, क्योंकि जब तक ये नहीं समझिएगा तब तक आप नहीं समास को समझ सकते हैं और बहुत ही आसान है समझना। समास के दो पद होते हैं मात्र, कौन, पहले पद को पूर्व पद कहा जाता है और दूसरे पद को उत्तर पद कहा जाता है। अब पहला पद क्या होता है और दूसरा पद क्या होता है मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए जैसे गंगाजल, गंगाजल आप लीजिए उदाहरण में गंगाजल, तो गंगा, गंगा धन जल, तो ये जो गंगा हो गया ये आपको पूर्व पद हुआ, मीन्स की पहला पद हुआ, और जो जल हो गया ये अंतिम वाला पद हुआ, मीन्स की आपको उत्तर पद हुआ। तो जिसमें गंगा पूर्व पद हो जाएगा और जल जो हो जाएगा उत्तर पद हो जाएगा। तो I hope आप समझ गए होंगे, पूर्व पद जो शुरू वाला पद होता है और जो उत्तर पद होता है जो लास्ट वाला पद होता है, ठीक। तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे। अब समास के भेद देख लीजिए, जो समास के भेद होते हैं ये छह प्रकार के भेद होते हैं, मैं आपको कराने वाला हूँ। यहाँ पर छह प्रकार का भेद है। अब यहाँ पर देखिए जो पहला होता है ये अव्ययीभाव समास होता है। अव्ययीभाव समास थोड़ा लंबा पड़ता है और इसे अगर समझ लेते हैं तो इसमें ही कंफ्यूजन होता है और इसमें कंफ्यूजन आपको नहीं होना चाहिए। मैं दो तीन तरीका बताऊंगा कि आप अव्ययीभाव समास को कैसे पहचान सकते हैं, तो इसे सम-, मैं आपको अस-, अभी शुरू करता हूं, ठीक। तो अव्ययीभाव समास, जिस समास का पूर्व पद मीन्स की पूर्व पद पहले वाला पद प्रधान हो और वो अवयव हो, उसे अव्ययीभाव समास भी कहते हैं, और उसे अवयव भी होना जरूरी है, ठीक। अवयव हो सकता है, ठीक, तो वो क्या हो जाएगा आपको अव्ययीभाव, क्योंकि अवयव से ही बना है अव्ययीभाव समास। अब अवयव की जगह आप ये भी याद रख सकते हैं कि वो जो पूर्व पद होगा वो आपको उपसर्ग भी हो सकता है। उपसर्ग मैंने क्या बताया था, तो कोई भी शब्द के जो शुरू में लगकर शब्द, शब्द लग जाता है और उसका शाब्दिक अर्थ बदल देता है उसे उपसर्ग कहते हैं, और प्रत्यय जो शब्द के अंत में लगकर उसका शाब्दिक अर्थ बदल देता है प्रत्यय कहते हैं। मैंने इस पर क्लास ले चुका हूँ, नाइन्थ क्लास I, I think उपसर्ग और प्रत्यय पर था, आप देख लीजिएगा। अब यहाँ पर देखिए जैसे यथामति, मति के अनुसार यथा यहाँ पर क्या हो गया, एक अवयव है और ये एक पूर्व पद है और ये क्या है, उपसर्ग है। तो आप यहाँ से झट से पहचान लीजिएगा कि जैसे कि मैं अमरण दूंगा तो अमरण दूंगा तो मैं पूछूंगा ये कौन सा सम-, समास है, तो आपको जल्द से यहाँ पर दिमाग में आएगा अरे यहाँ पर अ लगा हुआ है आ, तो ये क्या हो जाएगा, ये उपसर्ग हो जाएगा।
ये क्या है, उपसर्ग वाला हो जाएगा अमरण। और यहाँ पर उपसर्ग जब होगा तो आप समझिएगा कि ये क्या हो जाएगा, अवयवभाव, क्योंकि उपसर्ग ये अवयव भी इसे आप बोल सकते हैं, जो पूर्वपद प्रधान भी है इसकी मृत्यु तक, यथामति मति के अनुसार। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये अव्ययभाव समास हो गया, ठीक। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक और याद रखिएगा, जहाँ एक ही शब्द बार बार आवृत्ति हो उसे भी अव्ययभाव समास कहते हैं। जो एक ही शब्द बार बार रिपीट करता है उसे भी यहाँ पर हो जाता है। जैसे दिनों दिन, रातों रात, घर घर, हाथों हाथ, यहाँ पर देखिए दिनों दिन, दिन दिन दो बार हो रहा है, रातों रात, रातों रात, इसकी घर घर, हाथों हाथ, ये जो है ये भी अव्ययभाव समास में आते हैं। कुछ अन्य उदाहरण भी आप देख सकते हैं, आजीवन, जीवन भर, आजीवन, जीवन भर, आ यहाँ पर क्या हो गया, उपसर्ग हो गया। बस तरीका बस आपको समझना चाहिए। जैसे भी यथा समर्थ, यथा यहाँ पर क्या हो गया, उपसर्ग हो गया, तो अव्ययभाव हो जाएगा। यथाशक्ति, यथा क्या हो जाएगा यहाँ पर, उपसर्ग हो गया। तब बहुत ही आसानी से इसे समझ सकते हैं, ठीक। अव्ययभाव समास के पहचान के लिए यहाँ पर देखिए, अव्ययभाव समास के लिए पहचान के लिए मैं यहाँ पर बता दूं आपको कि इसके समस्त पद अवयव बन जाते हैं, जो पूरा पद है इसके सभी अवयव बन जाते हैं, अर्थात समास लगने के बाद उसका रूप कभी नहीं बदलता है। जब समास लग जाता है तो कभी रूप नहीं बदलता है। यहाँ पर जांचने के लिए मैं आपको बता दे रहा हूँ कि यहाँ पर देखिए अव्ययभाव समास, जिस समास के पहला पद पूर्व पद प्रधान हो, मैंने आपको ऊपर ही बता दिया था। उदाहरण के लिए निडर, यहाँ पर मैंने आपको जब प्रत्यय और उपसर्ग कराया था तो निडर का भी एग्जाम्पल दिया था उसी समय, इसलिए क्योंकि ये जरूर इसमें आएगा आपको समास में। तो नी यहाँ पर क्या हो गया, उपसर्ग हो गया। तो उपसर्ग जब आएगा तो ध्यान से आप लगाइएगा कि ये तो अवयव हो गया, ये मैं अव्ययभाव समास हो गया, ठीक। तो अव्ययभाव समास के तीन प्रकार के पद होते हैं, तीन प्रकार के पद के अकॉर्डिंग ये बनाए जाते हैं अव्ययभाव समास, और ये तीनों आप याद कर लेते हैं तो कभी भी आप अव्ययभाव समास पहचान सकते हैं। जैसे क में जब क, क में हम बता रहे हैं आपको कि उपसर्ग से बने शब्द, शुरू में जो हो जाएगा वो उपसर्ग से बने शब्द होते हैं। और यहाँ पर देखिए जिनमें उपसर्ग विशेषण ना हो, जो उपसर्ग लगता है वो कोई विशेषण नहीं हो, होना चाहिए। जैसे आ, निर, प्रति, निस, भर, खुश, बे, ला, यथा, उपसर्ग ये जो शुरू में ये लगते हैं सभी शब्द और अर्थ बदल देते हैं, ये आपको क्या कहते हैं, अव्ययभाव समास ही होते हैं। जैसे कि आजीवन, ये शुरू में देखिए आ लग गया जीवन में, आ धनजीवत, आ जो क्या हो गया, ये एक उपसर्ग हो गया, तो ये क्या हो जाएगा, जीवन पर्यंत, ये सभी क्या हो जाएंगे, अव्ययभाव समास होंगे। प्रतिदिन यहाँ पर देख लीजिए, प्रति क्या हो गया, एक आपको उपसर्ग हो गया, शुरू में लग रहा है, दिन के शुरू में लग रहा है प्रतिदिन, तो यहाँ पर देखिए प्रत्येक दिन। बेघर, यहाँ पर बे क्या हो जाएगा, उपसर्ग हो जाएगा। तो इसे आप देख सकते हैं कि जो उपसर्ग शुरू में लगकर आपको जो बन जाता है, आपको समास पद बनता है, उसे हम लोग अव्ययभाव समास कहते हैं। फिर एक इसमें आता है एक ही शब्द दो बार रिपीट करते हैं, तो मैंने ऊपर ही बताया था आपको कहीं, जैसे घर घर, घर के बाद घर, नगर नगर, नगर के बाद नगर, रोज रोज, हर रोज। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक ही शब्द बार बार रिपीट कर रहे हैं और दोनों के बीच में हाइफन का चिन्ह है, तो एक ही शब्द दो बार रिपीट करेंगे तब पर भी अव्ययभाव समास हो गया। और ग भी वैसा ही है, जैसे कि ए, एक जैसे दो शब्दों के मध्य बिना संधि के नियम कोई मात्रा या व्यंजन आए, यहाँ पर बिना संधि के नियम के अकॉर्डिंग कोई मात्रा या व्यंजन आता है तब भी ये क्या हो जाता है, और एक ही मतलब जैसे दो शब्द होते हैं, जैसे कि हाथों हाथ, हाथों हाथ, हाथ ही हाथ, दिनों दिन, दिन ही दिन, बागो बाग, बाग ही बाग। तो यहाँ पर भी देखिए दो रिपीट कर रहा है और यहाँ पर कोई भी व्यंजन का नियम पालन, इसके व्यंजन नहीं, यहाँ संधि का नियम पालन नहीं कर रहा है, ठीक। तो ये तीन प्रकार से आप कभी भी अव्ययभाव समास पहचान सकते हैं। फिर इसके बाद आता है तत्पुरुष समास।
अब तत्पुरुष समास क्या होता है, तो यहाँ पर क्या होता है, मैंने अव्ययीभाव समास में क्या बताया था, पूर्व पद प्रधान बताया था, और इसमें क्या होता है, उत्तर पद प्रधान हो जाता है, और पूर्व पद क्या होता है, गौण होता है, शांत रहता है, ठीक, इसे तत्पुरुष समास कहते हैं। जैसे तुलसीदास कृत, कृत मीन्स क्या होता है, मिस रचित, तो यहाँ पर मुख्य क्या है, कृत ही है ना, तुलसीदास, तुलसीदास, तुलसीदास तो नाम है, और कृत क्या है, मीन्स कि इनके द्वारा लिखा हुआ, तो यहाँ पर मुख्य तो कृत ही ना बता रहा है, तो तुलसीदास द्वारा कृत, इसकी ये जो होता है ये प्रधान होता है, ठीक। यहाँ पर देखिए सराहत, सराहत मीन्स कि सराह मीन्स सर जो होता है, सर में जब आहत आता है मीन्स कि वो हो जाता है ना, तो सर में जब आहत होगा तभी तो ये जो मुख्य पद हो जाएगा। यहाँ पर देखिए ये जो लास्ट वाला पद होता है उत्तर पद, ये मुख्य हो जाएगा यहाँ पर, ठीक। तत्पुरुष समास जो होते हैं ये छह प्रकार के होते हैं, छह भेद होते हैं, ये कभी नहीं पूछता है कि कौन कौन सा तत्पुरुष समास है, ठीक। तो ये जरूर आप देख सकते हैं, अगर आपको पता करना है, पूरा डीपली जानना है हिंदी तो आप देख सकते हैं, बाकी ये आता नहीं है यहाँ पर। फिर कर्मधारय समास देखिए, तीसरे पर आता है कर्मधारय। मैंने दो समास आपको कराया, अव्ययीभाव समास जिसका पूर्व पद प्रधान होता है और ज्यादातर वो उपसर्ग होता है, और दो बार बार रिपीट करता है, वो भी एक ही शब्द दो बार रिपीट करेगा, वो भी आपको हो जाएगा अव्ययीभाव समास। मैंने आपको उसके बाद क्या कराया था, अव्ययीभाव समास के बाद मैंने कराया था आपको ये, ठीक, अव्ययीभाव समास मैंने करा दिया, तो उसके बाद तत्पुरुष समास कराया था जिसका आपको लास्ट वाला पद में इसको उत्तर पद प्रधान हुआ। और अब यहाँ पर कर्मधारय समास, कर्मधारय समास को अच्छे से समझिएगा नहीं तो आप ये दिमाग से निकल जाएगा, ठीक। तो कर्मधारय समास, जिस समास का उत्तर पद प्रधान हो, इसका भी उत्तर पद ही लास्ट वाला ही पद प्रधान होता है, और पूर्व पद और उत्तर पद में विशेषण और विशेष्य का संबंध होता है। जब पूर्व पद विशेषण होगा तो उत्तर पद क्या होगा, विशेष होगा। इसे हम लोग क्या कहते हैं, कर्मधारय समास कहलाता है। अब कर्मधारय समास जैसे कि भव सागर, यहाँ पर भव जब होगा, भवसागर में इसकी संसार रूपी सागर, संसार रूपी सागर, तो एक पद जब विशेषण हो रहा है तो दूसरा पद आप देख रहे हैं कि क्या हो जा रहा है, विशेष हो जा रहा है, ठीक। घनश्याम, यहाँ पर देखिए घनश्याम, घनश्याम बादल जैसा काला, घनश्याम बादल जैसा काला, और इसका कोई अलग अर्थ नहीं निकलता क्योंकि वो अलग ही आपको समास हो जाएगा अगर अलग अर्थ निकलेगा तो, ठीक। ये अपना अर्थ छोड़कर अलग अर्थ अगर निकलता है तो इसका अलग ही आपको हो जाएगा, इस बात को ध्यान में रखिएगा। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं फिर से कि ये जरूर आप पहचानिएगा कि इसे कौन सा समास कहते हैं, और जब आप जब भी आपको क्वेश्चन मिलेगा तो आपको ध्यान से लगाना है और ऐसे क्वेश्चन को जल्दीबाजी नहीं करना है। तो ऐसे कर्मधारय समास जो हो जाता है ये होता है। इसके एग्जाम्पल कुछ देख लीजिए, इसका अलग पद नहीं निकलता है। यहाँ पर देखिए कि चंद्रमुख, चंद्र जैसा मुख, इसका मुख यहाँ पर देखिए उत्तर पद हुआ, ये मुख जो हो गया ये उत्तर पद प्रमुख है इसमें, ठीक। यहाँ पर देख सकते हैं देहलता, मिसकी देह रूपी लता, एक जो देखिए यहाँ पर जो देह एक विशेषण हो जाएगा और लता एक विशेष हो जाएगा, तो एक विशेषण होता है तो एक विशेष होता है, ठीक। नीलकमल, ठीक, नीला कमल यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो ये जो हो जाएगा ये सभी क्या हो जाएंगे, ये सभी आपको हो जाएंगे कर्मधारय समास में। फिर आता है द्विगु समास। द्विगु बहुत ही आसान है समझना द्विगु समास को। तो द्विगु समास क्या होता है, इसका तो बहुत ही आसान, देव द्वि से क्या आता है, दो आपका नाम आता है, इसकी दो, द्विगु से क्या है, दो है, तो इसकी इसमें जो दोनों पद में क्या होगा, जो पूर्व पद होगा वो कभी भी क्या होगा, संख्यावाचक, दो आ रहा है नाम, द्विगु से दो अपना नाम ऐसे ट्रिकली याद कर सकते हैं। तो जिस समास के पूर्व पद संख्यावाचक विशेषण हो उसे द्विगु समास कहते हैं, ठीक। और यहाँ पर आप आसानी से समझ सकते हैं, जैसे कि नौ ग्रह, यहाँ पर देखिए ये जो नौ हुआ ये क्या हुआ, पूर्व पद हुआ, और ये क्या हुआ, एक संख्यावाचक हुआ, क्योंकि नौ नौ ग्रहों का समूह, यहाँ पर देखिए नौ क्या हुआ, संख्या हुआ, ठीक। फिर त्रिलोक, तिरी मीन्स कि तीन लोगों का समाहार, यहाँ पर देखिए नवरात्र, नौ रात्रियों का समूह। तो कभी भी आप इसे नहीं भूल पाइएगा, कभी भी आप इसे नहीं भूल पाइएगा द्विगु समास को, क्योंकि इसका पूर्व पद क्या होता है, संख्यावाचक, तो इसे ध्यान में रखिएगा, ठीक, इसके ध्यान में रखिएगा। यहाँ पर देखिए दो पहर मीन्स की दो पहरों का समाहार, दो पहर, चौमासा चार मासों का समूह, यहाँ पर आपको देख सकते हैं। फिर आपको आता है द्वंद्व समास, ये द्वंद्व समास है। द्वंद्व समास में क्या होता है, तो जिस समास के दोनों पद प्रधान होते हैं, यहाँ पर ध्यान से देखिए दोनों पद क्या होते हैं, प्रधान होते हैं, और विग्रह करने पर और या या का चिन्ह आता है। यहाँ पर देखिए दोनों, बस ये याद रखिएगा, विग्रह जब कीजिएगा तो और या या ये दोनों आएगा, ठीक। तो ये अगर आता है तो ये होता है द्वंद्व समास हो जाता है, द्वंद्व समास हो जाता है। द्विगु द्वंद्व में मात्र यही अंतर है कि द्विगु दो से आ रहा है, जो कि आपको पहला जो होगा वो संख्यावाचक विशेषण हो जाता है जो पूर्वपद होता है, और द्वंद्व में क्या हो जाता है कि नाम से ही पता चल रहा है कि द्वंद्व चल रहा है, दोनों के बीच क्या चल रहा है मुकाबला में, इसकी इसमें और या या का चिन्ह होगा, और और या या का चिन्ह आएगा तो इसे कैसे पता चलेगा कि कहाँ और आएगा और कहाँ या का आएगा, ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक। जैसे माता पिता, अगर अक्सर इसके देखिएगा समास में तो हाइफन का चिन्ह दिया रहेगा, माता पिता लिख कर दे देगा और पूछ देगा कि आपको बताइए कि ये कौन सा समास है, तो ये कौन लगाइएगा, ये आपको द्वंद्व समास लगाइएगा। माता पिता, भाई बहन, राजा रानी, सुख दुख, दिन रात, राजा प्रजा, इसमें याद रखिएगा कि इसमें और, और जो होता है, और का प्रयोग समान प्रकृति के लिए किया जाता है। जब समान प्रकृति का प्रयोग होता है तो और का, और या का जो प्रयोग होता है ये सीधे विपरीत के लिए होता है, इसके विपरीत प्रकृति के लिए शब्दों के मध्य के बीच में होता है, ठीक। तो यहाँ पर देखिए उदाहरण देख लीजिए, माता और पिता, माता पिता इसे बोल सकते हैं, माता और पिता, ठीक, माता पिता, तो ये समान प्रकृति के हैं, ये क्या है, समान प्रकृति के हैं, ठीक। गाय भैंस, यहाँ पर देखिए गाय और भैंस, गाय का कभी भी उल्टा भैंस नहीं होता है, गाय और भैंस यहाँ पर देखिए ये भी समान प्रकृति के हैं। लेकिन यहाँ देखिए धर्मोधर्म, धर्म और अधर्म, ये या धर्म या अधर्म, माफ कीजिएगा, जब या आएगा तो सीधे विपरीत हो जाएगा, धर्म या अधर्म विपरीत प्रकृति का। सुरासुर, सुर या असुर विपरीत प्रकृति का, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये विपरीत प्रकृति का हो जाता है। तो इसमें जरूर याद रखिएगा, इसमें मात्र आपको द्वंद्व में दो याद रखना है कि जब विभक्त करते हैं तो और आएगा या तो या आएगा, दो चिन्ह आएगा, और इसमें हाइफन का चिन्ह ज्यादातर आपको बीच में मिलेगा। यहाँ पर जैसे धर्मोधर्म में नहीं मिल रहा है, लेकिन जब इसे विभक्त हम करते हैं तो धर्म और अधर्म ये आपको विभक्ति चिन्ह से पता चल जाएगा। सुरासुर, सुर या असुर, और नहीं या असुर, यहाँ पर ऊपर भी या आएगा, क्योंकि या आएगा तभी यहाँ पर विपरीत वाला आ जाएगा, और जब विपरीत नहीं होगा समान अर्थ में होगा तो इसके बीच में हाइफन का चिन्ह आएगा, ठीक। तो ये आप याद रखिएगा। बहुव्रीहि समास आज का लास्ट समास है, बहुव्रीहि समास में इसकी जो लास्ट समास होता है, आज नहीं, जो लास्ट समास होता है ये बहुव्रीहि होता है। जिस समास के दोनों पद अप्रधान हो, इसके दोनों पद में कोई प्रधान नहीं होता है, और समस्त पद का अर्थ एक अतिरिक्त कोई सांकेतिक अर्थ प्रधान हो, उसे बहुव्रीहि समास कहते हैं। मीन्स कहने का मतलब कि इसका ना तो पूर्व पद प्रधान होता है और नहीं लास्ट वाला पद प्रधान होता है, इसका कुछ और ही मीनिंग निकल जाता है अलग से, ठीक। यही क्या कहलाता है, बहुव्रीहि समास कहलाता है। यही क्या कहलाता है, बहुव्रीहि। जैसे देखिए दशानन, दशानन है, ठीक, यहाँ पर दशानन दिया हुआ है। ये क्या है, एक प्रकार का बहुव्रीहि समास है, लेकिन हम लोग क्या समझते हैं, इसको विग्रह कीजिए, दस है आनंद, मीन्स क्या दस सिर, सिर वाला, ठीक, जैसे कि रावण, रावण निकल जा रहा है, सीधे अलग निकलता है। तो हम लोग जब बोलते हैं दशानन तो सीधे हमारे दिमाग में क्या आता है, रावण। तो इसमें कोई भी पद प्रधान नहीं हो रहा है, ये पूर्व पद भी नहीं और अंत पद भी नहीं, इसका तो अलग ही मीनिंग एक निकल जा रहा है, ठीक। जैसे नीलकंठ, नीला है कंठ अर्थात शिव, तो यहाँ पर देख सकते हैं ना कि इसका निकल रहा है नहीं, ये कोई पद प्रधान नहीं हो रहा है, इसका अलग ही निकलता है मीनिंग। तो इसे बहुत ही आसान है समझना, इसे आप अच्छे से बना लीजिएगा। सुलोचना, सुलोचना किसे कहते हैं, सुंदर है लोचन जिसके, अर्थात मेघनाथ की पत्नी को सुलोचना बोला जाता था, ठीक। पीताम्बर, पीला है अंबर वस्त्र जिसका, ये हो जाते हैं पीताम्बर। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पीताम्बर मीन्स पीला है वस्त्र जिसका, जैसे कि भगवान कृष्ण जी को बोला जाता था या विष्णु जी को पीताम्बर बोला जाता है। लंबोदर, लंबा है उदर पेट जिसका, इसकी गणेश जी, सीधे अलग मीनिंग निकल जा रहा है, ठीक। लंबोदर हम बोलते हैं तो हमारे दिमाग में पढ़ देने क्या आता है, गणेश जी आता है, ठीक। अब श्वेतांबर, श्वेत है वस्त्र जिसका, सरस्वती जी सीधे आते हैं, ठीक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो हो जाता है, ये हो जाता है आपका लास्ट वाला बहुव्रीहि समास हो जाता है। तो मैंने आपको छह प्रकार का समास करा दिया हूँ। अब क्वेश्चन जो होगा इससे महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो अलग अलग एग्जाम में पूछे गए हैं, पिछले जो एसआई में हुए हैं या अलग अलग एग्जाम में जो क्वेश्चन आते हैं वो मैं आपको कल कराने वाला हूँ। तो इससे रिलेटेड जब क्वेश्चन कराऊंगा तो आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। I hope आपने समझ लिया होगा। मैं पूरे सिंपल और साधारण भाषा में आपको समझाने की कोशिश किया हूँ। इसे बार बार देखिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा। वीडियो रोक कर समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक, तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। बाकी जब मैं क्वेश्चन कराऊंगा तो उस समय भी आपको समझा दूंगा, ठीक। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, अगर कोई भी मन में डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।